पानिपत के संजे चौक का नाम तो निगम प्रिशासन ने बदल कर वंदे मातरम चौक कर दिया पर यहां के हाला आदपा ही पुराने हैं ना ट्राफिक विवस्ता सुधरी और ना सर्विस लेन से अतिक्रम अनहटा जिला प्रिशासन के एक अधिकारी का कहना है कि योजनाय ब पर ऐसा होता लग नहीं रहा ये राए केस टड़ी के बात सामने आ रही है हालंकि प्रशाशन योजनाय बना रहा है पर फोरी राहत कहीं नहीं दिख रही जिटी रोड के जाम को खत्म करने के लिए प्रशासन की प्राथमिक्ता सुची में ये भी था कि जिटी रोड के रेडियो को अटवाया जाए कोशिश तो होई पर नतीजा कोई नहीं निकला गोरतलब है कि 5 साल पहले सरकार ने हर शेहर में स्टीट वेंडर खोलने की योजना बनाई थी सर्वे भी हुआ पर जमीन पर कहीं कुछ नहीं इधर इसी संजे चोक पर एक तमाशा हो गया ट्रै कोन कर दिया विधायक ओफीस से तीन लोग आधमकी ट्रेफिक पुलीस से उलज गई मीडिया का कैमरा चला तो छिपने लगे सर इनके पास ना तो आरशी है ना लाइसस है ना के पिच्छे नमेर लगा रखा है तो इनको रोकागै रोकने के बाद ही हमले ओफिस से बात करा रहे थे यह साथ आ कि आए तो जब आप लोग आयो आने के बाध रहे हैं से गोरतलब है कि पहले इस चोक का नाम 30 साल से संजे गांधी चोक था एक बीजेपी विधायक की पहल पर नगर निगम ने चोक का नाम वंदे मातरम चोक कर दिया है ट्रैफिक पुलिस के एक अफसर का कहना है कि हम हालात सुधार सकते हैं ये नेता ही काम नहीं करने देते इने वोट बैंक चाहिए बात वही परूप देश कुशल बहुते रे क्या मैं मैं रजीश कुमार के साथ वेंदर कतोरिया टोटल नेउस पानिपत बीरो